डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। बच्चों, चाहे हम अलग अलग धर्म को मानते हैं, अलग अलग रीति रिवाज परंपराओं को मानते हैं, लेकिन जब देश पे आँच आती है तो हमारा एक ही धर्म होता है, राष्ट्र धर्म, और इससे बढ़कर कुछ भी नहीं होता। तो आइए देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। ये क्लास फाइव का एसएसटी बुक है और चैप्टर वन है। इस चैप्टर का नाम है हमारी मातृभूमि। मातृभूमि का अर्थ है हमारा देश, हमारा भारत। तो हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं इसमें क्या बतलाया हुआ है। हम जानते हैं कि यह भारतवर्ष हमारा देश है। हिम से ढके हिमालय से लेकर कन्याकुमारी के सागर तक तथा द्वारका से पूर्वांचल की नागा पहाड़ियों तक फैला यह विस्तृत देश हमारी मातृभूमि है। तो हमारा देश उत्तर में हिमालय पर्वत है जो बर्फ़ से हमेशा ढका रहता है, और वहाँ से लेकर कन्याकुमारी तक जहाँ पे हिंद महासागर है और द्वारका के पूर्वांचल की पहाड़ियों तक हमारा देश फैला हुआ है, और यही हमारा देश जिसे हम मातृभूमि कहते हैं। और इसके आगे है यही रत्नगर्भा भूमि हमारी कर्म भूमि, स्वर्ग भूमि, पुण्य भूमि और धर्म भूमि है। तो इसको कई नाम से यहाँ पे बतलाया गया है। यही हमारा धर्म भूमि है, कर्म भूमि है, स्वर्ग भूमि है, जो भी है हमारा सारा कुछ यही है। हमारा यही देश कभी सोने की चिड़िया कहलाता था और जगत गुरु के नाते विश्व का मार्गदर्शन करता था। उस समय हमारा देश काफ़ी समृद्ध हुआ करता था, काफ़ी धनवान होता था, जिसके कारण इसको सोने की चिड़िया कहा जाता था। लोग विदेशों में जो रहते थे इसका नाम सुनते थे और उन्हें काफ़ी इच्छा होती थी कि हिंद देश चलें। वो पहले जो है हिंद देश कहा जाता था। जगत गुरु कहलाता था, सभी देशों का यह नेतृत्व करता था, मार्गदर्शन करता था। इसके पास ज्ञान के भंडार थे जिसके कारण ये मार्गदर्शन करता था। ईश्वर ने हमारे देश को कैसा सुंदर एवं आकर्षक बनाया है। उत्तर में प्रहरी समान ऊंचे ऊंचे बर्फीले पहाड़, वर्ष भर अमृत समान जल को लेकर बहने वाली नदियाँ, तीन ओर से घिरे हुए विशाल सागर, हरे भरे वन, वातावरण को विविधता प्रदान करती छह ऋतुएं, सभी प्रकार के धन धान्य वनस्पति फल फूल से लहलहाते खेत व बगीचे भारत माता के श्रृंगार हैं। तो यहाँ पे हमारे देश की सुंदरता की व्याख्या किया गया है। उत्तर में हिमालय है जो बर्फ़ से ढका हुआ है, ऊंचे ऊंचे बर्फीले पहाड़। तो इसमें इस, ये इतना ऊंचा है कि वहाँ पे बर्फ़ से ढका रहता है और उससे बहुत सारी नदियाँ निकलती है और जल लेके निकलती है। इसके अलावा हमारे देश के तीन और यहाँ पे जो इधर हो गया और एक नीचे हो गया और इस साइड बंगाल की खाड़ी हो गया, इधर अरेबिया सी हो गया, अरब सागर, यहाँ पे हिंद महासागर। इस तरह से तीन तरफ से हमारा देश जो है सागरों से घिरा हुआ है और सालों भर हमारे देश में हरियाली फैली रहती है, और जिसका कारण है हमारे देश में अलग अलग सीजन्स, ऋतुएं जो है छह प्रकार की ऋतुएं हैं। इस तरह से ये हरियाली जो है भारत माता का श्रृंगार है, यहाँ बतलाया जा रहा है। अनेक प्रकार के वेश, खान पान, रीति रिवाज, पूजा पद्धतियाँ, परंपराएं, भाषाएं हमारे देश की विविधता में एकता के प्रतीक है।
तो हमारे देश में बहुत सारे लोग यहाँ पे कहा जाता है कि हर दस किलोमीटर में पानी और वाणी बदल जाता है। लोगों की भाषाओं में बदलाव आ जाता है, यहाँ के पानी का जो टेस्ट होता है उसमें बदलाव आ जाता है। इस तरह का लोगों का रहन सहन में बदलाव आ जाता है। इतनी विविधताएं हैं, फिर भी हमारा देश एकता का प्रतीक दर्शाता है, विविधताओं में एकता का प्रतीक दर्शाता है। इसके आगे यहाँ पे है ज्ञान के भंडार। तो यही ज्ञान के भंडार हैं हमारे देश में, जो पूरे विश्व में हमारे देश को सबसे अलग बनाता है। ये जो है वेद पुराण दुनिया के किसी भी देश में नहीं है, कहीं भी मिलने वाला नहीं है। तो ज्ञान के भंडार वेद पुराण गीता व रामायण आदि श्रेष्ठ ग्रंथों की रचना इसी देश में हुई है। यह हजारों महापुरुषों एवं वीरांगनाओं की भूमि है। स्वयं भगवान ने भी इसी भूमि पर विभिन्न रूपों में जन्म लिया है। ऐसे सुंदर श्रेष्ठ देश को हम भारत माता कहकर पुकारते हैं। तो हमारे देश की इतनी विशेषता है, जब भी भगवान का अवतार हुआ तो हमारे हिंदुस्तान में हुआ, तो इसीलिए हम अपने देश को भारत माता कहते हैं। यहाँ पे वेद पुराण गीता की रचना यहीं पे हुई। इस सुंदर एवं समृद्ध देश को विदेशियों ने ललचाई दृष्टि से देखा। यहाँ से लूट खसोट करने तथा अपना राज्य स्थापित करने के लिए इस धरती पर अनेक आक्रमण किए, नरसंहार किया, गांव उजाड़े, भीषण अत्याचार किए। यहाँ पे जो विदेश के लोग यहाँ आते थे या दूर से ही इसका नाम सुना करते थे तो उन्हें लगता था कि क्या करें, मतलब इतनी धन यहाँ पे है कि कैसे ले जाएं। वे लूटने के बारे में सोचते थे, आते थे और यहाँ लूटते थे और यहाँ पे अपना शासन स्थापित करते थे। जब तक वे यहाँ पे रहते थे हमारे देश को लूटते रहते थे। बहुत सारे अत्याचार किए, बहुत सारे लोगों को मार देते थे, गांव के गांव उजाड़ देते थे, अनेक प्रकार की यातनाएं देते थे। ऐसे अनेक लुटेरों, अत्याचारियों, आक्रमणकारियों की कहानी तथा उनका प्रतिरोध करने वाले अपने देश के वीर राजाओं, योद्धाओं व वीरांगनाओं तथा साहसी लोगों की कहानी हम पढ़ चुके हैं। तो फोर्थ क्लास में हम लोग कई बार पढ़े हुए हैं इसके बारे में कि किस तरह से हमारे देश के वीर योद्धा उनसे लड़ते थे और हमारे देश का मान प्रतिष्ठा को बनाए रखते थे। यहाँ पे आगे दिया हुआ है, महाराजा दाहिर के समय से ही विदेशियों के आक्रमण से अपने देश को स्वतंत्र रखने के लिए सदैव संघर्ष होता रहा। अंत में छत्रपति शिवाजी ने हिंदवी स्वराज्य की स्थापना की। हमने कभी किसी विदेशी की अधीनता स्वीकार नहीं की। यहाँ पे एक महाराजा का नाम दिया हुआ है दाहिर। उस समय से ही विदेशी आक्रमण होते रहे। विदेशी इसको ललचाई दृष्टि से देखते थे, यहाँ पे जो भी संभव हो वो यहाँ से लूट लेना चाहते थे, इसीलिए हमेशा आक्रमण क्या करते थे। और यहाँ के जो वीर योद्धा रहते थे वे सदैव उन लोगों से संघर्ष क्या करते थे अपने देश की स्वतंत्रता को बनाए रखने के लिए। तो यहाँ पे अंत में बतलाया गया है कि छत्रपति शिवाजी जो हमारा देश गुलाम होने से पहले जब तक वे हमारे देश में थे तब तक यहाँ पे कोई विदेशी शासन नहीं कर पाए। उन्होंने एक हिंदवी स्वराज्य की स्थापना किया था और कभी भी हम लोगों ने विदेशी लोगों का शासन स्वीकार नहीं किया।
अंग्रेज लंबे समय तक यहाँ पे रहे, लेकिन हम लोगों ने संघर्ष करके उनसे अपने देश को आज़ाद करवा लिया। परंतु शिवाजी के पश्चात हमारे देश में व्यापारी बनकर आए विदेशियों ने अनेक षड्यंत्रों द्वारा हमारी फूट का लाभ उठाकर यहाँ अपना राज्य स्थापित किया। तो व्यापारी बनकर जो अंग्रेज आए थे, और भी लोग आए थे, लेकिन वे लोग लंबे समय तक यहाँ पे शासन नहीं कर पाए। और जब अंग्रेज आए तो उन लोगों को, जैसे फ्रांसीसी लोग थे, तो उन लोगों को वे भगा दिए थे और फिर स्वयं जो है यहाँ पे अपना शासन स्थापित कर दिए। उनमें से प्रमुख अंग्रेज थे, क्योंकि अंग्रेज़ों ने ही यहाँ पे 200 साल तक शासन किया था। अंग्रेजी शासकों से अपने देश को मुक्ति कराने की कहानी ही हमारे स्वतंत्रता संग्राम की कहानी है। तो उनसे हमारे वीर योद्धा लड़े, संघर्ष किए, तो इसी की सबसे बड़ी कहानी है जो आज भी हम लोग याद करते हैं उन योद्धाओं को। स्वतंत्रता के लिए किए गए इस संघर्ष में अनेक प्रकार के प्रयास हुए, युद्ध हुआ, आंदोलन हुए, बलिदान हुए, तब हमारा देश स्वतंत्र हुआ। तो देश को स्वतंत्र कराने में बहुत सारी समस्याओं को पार करना पड़ा, उसके बाद हमारा देश आज़ाद हो पाया। कितने ही लोगों ने अपना बलिदान कर दिया, अपना सब कुछ लुटा दिया। तो यहाँ पे चैप्टर ये समाप्त हो गया है और इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है यहाँ पे देखते हैं हम लोग। ये है क्वेश्चन नंबर वन में निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए। तो ये शॉर्ट क्वेश्चन है, एक वाक्य में देना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू में यहाँ भरने के लिए दिया गया है। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नांकित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। यहाँ पे थोड़ा सा ये लॉन्ग क्वेश्चन है, तीन चार लाइन में हो सकता है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के देता हूँ। ये है चैप्टर वन का क्वेश्चन आंसर। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए। अपने देश को हम क्या कहकर पुकारते हैं? अपने देश को हम भारत माता कहकर पुकारते हैं। मातृभूमि का क्या अर्थ है? मातृभूमि का अर्थ है अपना देश। शिवाजी ने किस राज्य की स्थापना की थी? शिवाजी ने हिंदवी राज्य की स्थापना की थी। विदेशी यहाँ किस उद्देश्य से आए थे? विदेशी यहाँ देश को लूटने तथा इस पर शासन करने के उद्देश्य से आए थे। विदेशियों ने भारत में आकर क्या किया? विदेशियों ने भारत में आकर लूट खसोट, नरसंहार तथा भीषण अत्याचार किए। रिक्त स्थानों को पूर्ण कीजिए। यहाँ इसका डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है, आप इसको देखकर भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, यहाँ भी क्वेश्चन आंसर दिया हुआ है। हमारी मातृभूमि के लिए किन विशेषणों का प्रयोग किया गया है? हमारी मातृभूमि के लिए रतनगर्भा भूमि, हमारी कर्मभूमि, स्वर्गभूमि, पुण्यभूमि और धर्मभूमि के विशेषणों का प्रयोग किया गया है। अपने देश के भौगोलिक विस्तार का उल्लेख कीजिए। हमारा देश बर्फीले हिमालय से लेकर कन्याकुमारी के सागर तक तथा द्वारका से पूर्वांचल की नागा पहाड़ियों तक फैला हुआ है। अपने देश की कोई चार विशेषताएं लिखिए। हमारे देश की चार विशेषताएं हैं। उत्तर में प्रहरी के समान हिमालय पर्वत इसकी रक्षा करता है। यहाँ की छह ऋतुएं हरियाली तथा वातावरण को विविधता प्रदान करते हैं। वनस्पति, फल फूल से लहलहाते खेत, बगीचे भारत माता के श्रृंगार हैं। अनेक रीति रिवाज, परंपराएं, भाषाएं हमारे देश की विविधता में एकता के प्रतीक हैं। देश की स्वतंत्रता के लिए क्या-क्या प्रयास किए गए?
देश की स्वतंत्रता के लिए अनेक प्रकार के प्रयास किए गए। युद्ध हुआ, आंदोलन हुए, बलिदान हुए, तब हमारा देश स्वतंत्र हुआ। ज्ञान के भंडार क्या हैं? किन ग्रंथों को ज्ञान का भंडार कहा गया है? हमारे देश के श्रेष्ठ ग्रंथ ज्ञान के भंडार हैं। वेद, पुराण, गीता व रामायण आदि श्रेष्ठ ग्रंथों को ज्ञान का भंडार कहा गया है। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, उन लोगों तक पहुँच सके जिन्हें इसकी आवश्यकता है। अगर आप हमारे चैनल में न्यू हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसमें इसी तरह का और भी वीडियो आते रहता है। तो हम लोग नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।